हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। Since और For का प्रयोग यदि आपसे नहीं बन रहा बच्चों, तो आज के इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे Since और For का प्रयोग। बोर्ड एग्जाम में चाहे आप मान लीजिए टेंथ में या ट्वेल्थ में हो, और नाइन्थ और इलेवेंथ वाले बच्चे भी इसे देख सकते हैं। इस Since और For का प्रयोग रिक्त स्थान में आता है। आपका बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स दिया जाता है, वहां पे आपका मॉडल्स भी प्रयोग किया जाता है, है ना। Since For का प्रयोग दे देता है, Much Many का प्रयोग देता है। तो Since और For ऑप्शन में ही रहता है और बड़ी आसानी से आप लोग सीखोगे। पहले इसका अर्थ समझो। Since का प्रयोग हम कब करते हैं? जब स्टार्टिंग ऑफ टाइम, कोई मतलब समय जब शुरुआत हो रहा हो, जैसे मान लीजिए मॉर्निंग शुरू हो रहा है, जनवरी का महीना क्या हो रहा है, शुरू हो रहा है, ठीक है। तो जब शुरू हो बच्चों, यानी निश्चित समय, निश्चित समय के लिए कि भाई साहब आज सुबह से हम दौड़ रहे थे, शाम से हम दौड़ रहे थे, तो निश्चित समय में हम Since का प्रयोग करते हैं, अर्थात पॉइंट ऑफ टाइम यानी फिक्स समय है। लेकिन वहां पे जब पीरियड ऑफ टाइम की बात करते हैं बच्चों, मतलब अनिश्चित समय। अनिश्चित समय का मतलब होता है जैसे दो घंटे, है ना, दो साल, तीन महीने, एक घंटे। अब क्या पता एक घंटे किस दिन के लिए बात कर रहा है, कोई फिक्स नहीं है ना। लेकिन यदि संडे की बात कर दिया, रविवार, तो रविवार फिक्स हो जाता है। जनवरी की बात करते जनवरी फिक्स हो जाता है। तो जब फिक्स हो जाता है वहां पे Since का प्रयोग करते हैं। अब हमने बोल दिया मान लीजिए तीन दिन, तीन दिन में बताओ क्या तीन दिन कभी भी हो सकता है? जनवरी का भी तीन दिन हो सकता है, उन 2020 का भी तीन दिन हो सकता है, 2025 का भी तीन दिन हो सकता है, तो कभी भी तीन दिन हो सकता है। तो तीन दिन आपका क्या हो जाएगा, अनिश्चित टाइम। तो उस स्थिति में हम किसका प्रयोग करेंगे, For का। लेकिन वहीं पे हम कह देंगे कि आपका सुबह आठ बजे, मॉर्निंग में आठ बजे, तो आठ बजे फिक्स टाइम हो गया कि भाई आठ बजे से ही ये खेलना शुरू किया है, ठीक है। या कि हम कहीं खेलने जाएंगे शाम को छह बजे, तो फिक्स है कि हमको शाम को छह बजे जाना, वहां पे Since लगेगा, ठीक। तो जब फिक्स की बात की जाती है एक निश्चित टाइम का, यानी जो आपका समय निश्चित रहेगा, तो वहां पे Since का प्रयोग करेंगे। और जब आप अनिश्चित समय की बात करेंगे बच्चों, तो वहां पर पीरियड ऑफ टाइम अर्थात For का प्रयोग करेंगे। जैसे यहां पर आप देखेंगे, पहला एग्जांपल देखिएगा, it has been raining three days, तीन दिन से वर्षा हो रही है। अब भाई साहब मतलब यहां पर क्लियर नहीं है कि कितने दिन से वर्षा हो रही है, तीन दिन से हो रही है, लेकिन कब के तीन दिन से फिक्स है कि नहीं है ये बताओ आप। तीन दिन फिक्स नहीं है, जनवरी का भी तीन दिन हो सकता है, है ना, मतलब मार्च का भी तीन दिन हो सकता है, 2018 की भी हो सकता है। तो जब फिक्स नहीं है बच्चों, तो वहां पर हम किसका प्रयोग करेंगे, तो वहां पर हम For का प्रयोग करेंगे। तो पहले का हो जाएगा For। अब देखिए सोनू हैड बीन वर्किंग, कार्य कर रहा है मॉर्निंग से, सुबह से, तो सुबह फिक्स है भैया, आज ही सुबह होगा, तो यहां पर लग जाएगा Since. क्या लग जाएगा बच्चों, Since, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे देखिए we have been reading, भाई हम जो है पढ़ रहे थे, कब से भाई साहब, सुबह से ही पढ़ रहे हैं, तो फिर हमारा हो जाएगा यहाँ पे Since, S I N C E, Since मतलब 8 बजे से फिक्स टाइम है ना, जब फिक्स टाइम की बात कर दी जाती है, period of time, sorry starting या पॉइंट ऑफ टाइम, तो निश्चित समय, जब निश्चित समय है तो Since का प्रयोग कर लेंगे। She has not been working, ठीक है, 2 आवर्स, हमको केवल लास्ट का देखना है, 2 आवर्स, 2 घंटे, 2 घंटे कभी भी हो सकता है, इसलिए आप यहाँ पर 2 घंटे हो गया, 3 दिन हो गया, 3 साल हो गया, 3 सप्ताह हो गया, 3 महीना हो गया, 2 महीना हो गया, तो ये सब क्या हो जाते हैं, For के लिए हो जाता है। अब मंडे बच्चों, मंडे के लिए क्या होगा आप ही बताओ, मंडे के लिए क्या होगा? मंडे फिक्स है कि नहीं? बिल्कुल रविवार फिक्स है, इसलिए Since का प्रयोग होगा। जो फिक्स है तो फिक्स है, Since का प्रयोग कर लिए। फिर एन आवर, एक घंटे, एक घंटे की बात की जा रही है और एक घंटा कभी फिक्स नहीं रहता है, तो यदि एक घंटा फिक्स नहीं है, एक घंटा कभी हो सकता है, सुबह का एक घंटा, दोपहर का एक घंटा, रात का एक घंटा हो सकता है, तो For का प्रयोग। तो इस प्रकार से Since और For का प्रयोग आप आसानी से कर सकते हैं, बिना इधर उधर टाइम वेस्ट किए हुए आसानी से सीख सकते हैं। और ऐसे आपको किस चीज पर डाउट है, क्या चीज चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और एक छोटा सा सपोर्ट मांगता हूं, बस लाइक करके शेयर कर दें। एक छोटा सा लाइक बच्चों हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है और आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियो ऐसे ही लाते रहेंगे। बस आप लोग एक छोटा सा लाइक करके शेयर करें। ओके बच्चों, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।